हालो एरिवन वेलकम तो गेटेगाई प्लस मैं हूँ उनको पाई शर्मा और मैं आपको पढ़ाऊंगा स्टेंथ ऑफ माटेरियल लास्ट वीडियो में हमने जो हमारा मॉड्यूल वन है दाट इस सिंपल स्ट्रेस एंड स्ट्रेंड वह स्टार्ट किया था ठीक है हमने आज हम पढ़ने वाले हैं हुक्स लाओ के बारे में जिसमें हम डिफ्रेंट टाइप ऑफ इस्ट्रेस एंड स्ट्रेंज के बीच रिलेशांशिप किस तरीके का होता है वो समझेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लेक्चर सो हुक्स लाओ जो है उसको सम पोजिशन कैमिकल कम पोजिशन इस कॉंस्टेंट थ्रू आओ ओके देन जब लोडिंग करी जाएगी उस समय टेंपरचर में कोई चेंग नहीं किया जाएगा ठीक है देर इस नो चेंग इन तेंपरचर देर इस नो चेंग इन तेंपरेचर in temperature during loading यहने कि constant time को constant रखते वे हम loads की analysis करेंगे stresses and strain की analysis करेंगे then there is no stress concentration there is no stress concentration ठीक है इसको समझते हैं कि stress concentration का क्या मतलब होता है हमने देखा था कि जो stress होता है चाहे किसी भी तरीकी का stress हो मैं उस stress की बज़ बात करूँ stress होता है आपका resisting force upon the area ओके अब हम जानते हैं कि भले हम किसी भी member का किसी भी rod का किसी भी कीज का cross session लिया हम लोग ले लेकर सेम है सर्फिस को मुसका स्मूध ले लें लेकिन ऐसा नहीं हो सकता ठीक है देखिए जैसे कि यहाँ पर मैंने लिया है prismatic bar prismatic bar prismatic bar किनको बोलते हैं ऐसे बार्स या ऐसी चीजे जिनका cross section throughout their length or throughout their longitudinal axis constant होता है उसको prismatic bar कहा जाता है prismatic कहा जाता है उसको prismatic वर्ट जैसे कि हम जानते है prism का जो cross section होता है वो throughout the length सेम होता है that's why prism से derived हो है prismatic bar तो अगर किसी member का cross section throughout the length same है तो उसे मैं prismatic बोलूँगा तो मैंने अभी यहाँ पर इसको prismatic लिया है तो किसी prismatic bar का अगर cross section area A है और उसपे मैं अगर P force लगा हूँ so stress will be P by A but अब यहाँ पर ध्यान दिया जाए कि जब मैं इसको surface की बात करता हूँ किसी real object की किसी real body के surface की बात करता हूँ तो हम जानते हैं जो surface होता है वो regular नहीं होता उसमें irregularities रहती है surface perfectly smooth नहीं हो सकता याने कि अगर मैं इसको microscopic level पर देखूंगा इसके surface को तो मुझे कुछ इस तरह के wavy edges दिखाई देंगे ठीक है तो जब मैं microscopic level पर जाता हूँ तब देखता हूँ कि इसके surface जो है वो perfectly smooth नहीं है याने कि अगर ये दो surface top surface और bottom surface को मैं observe किया तो देख रहाँ कि जो area of cross section है that is not actually constant इसमें minute changes है ठीक है तो जहाँ पर area कम होगा ठीक है जहाँ पर area कम होगा वहाँ पर इस relation से साब साब समझा रहा है कि stress जादा होगा तो जब ऐसा कुछ हो किसी भी object में कि उसका area कम हो किसी particular जगह पर तो उस जगह पे जहाँ पर area कम होता है से यह जो zone है यहाँ पर जो area है वो minimum है A is minimum ओके तो ऐसी कोई भी जगह जहाँ पर area minimum होता है तो during loading उस particular जगह पर बाकी जगहों के compare में ज्यादा stress produce हो जाता है तो हम यह कहेंगे कि इस जगह पर ज्यादा stress है तो stress यहाँ पर concentrate हो गया और यह फिनॉमिना है that is increase in stress at a particular location increase in stress at a particular location due to reduction in the area of cross section or the area is known as stress concentration ठीक है stress concentration कई बार हम लोग यहाँ पर intentionally करते हैं कई बार यहाँ पर intentionally नहीं करते हैं जैसे कि हम लोग कुछ shapes देखते हैं like this ऐसे हम members देखते हैं तो यहाँ पर इसका shape इसके particular use के लिए बनाया गया है तो यहाँ पर मैं देख सकता हूँ कि जो load लगा रहा हूँ ठीक है वो तो throughout the member same है लेकिन cross section area change हो रहा है इस जगह पर जो cross section area है वो minimum है तो यहाँ पर जो stress होगा वो maximum होगा ठीक है so this there will be any stress concentration so यहाँ पर hooks law ने यह assume किया है कि जो material है उसका surface जो है वो perfectly smooth है and there is no stress concentration there is no stress concentration and the surface and the surface is perfectly smooth ठीक है so there will be no stress concentration concentration आई वो आपको यह तीनों points है यह आपको समझ आगे होंगे next है आपका the material is deformable the material the material is deformable याने कि हम rigid body के लिए hooks law नहीं लिख सकते ठीक है rigid body के लिए hooks law नहीं exist करता है so hooks law जो है that is the constitutive equation for all the solids ठीक है यह हमको याद रखना है तो hooks law कहता है कि अगर यह assumptions follow हो रहे हैं यह चार जो तीन से चार जो point में लिखे हैं यह अगर fundamentally अगर आपके follow हो रहे है then the stress will directly proportional to the strain the stress produced will be directly proportional to the strain produced okay now हमने different type के stresses and strain देखे हैं तो अगर normal strain की बात करूं so normal strain will be directly proportional to normal stress okay normal stress will be directly proportional to normal strain और I can say अगर मैं longitudinal stress की बात करूं and strain की बात करूं then longitudinal stress will be directly proportional to longitudinal strain shear stress की बात करूं so shear stress will be directly proportional to shear strain so stress is directly proportional to strain this is the Hooke's law this is the Hooke's law अब जब मैं यहाँ पर कोई proportionality को हटाता हूं तो मुझे constants मिलते हैं so first of all मैं बात करता हूं इसकी ठीक है so यहाँ पर stress is directly proportional to strain यहाँ पर जब मैं इसको हटाता हूं proportionality को तो मुझे constant मिलता है that is sigma is equal to e times of epsilon and in this particular case e is known as modulus of elasticity modulus of elasticity okay और Young's modulus Young's modulus भी बोलते हैं ठीक है so now अगर मैं लिखूँ shear stress and strain के भी इस relationship that is tau is directly proportional to phi now अगर मैं यहाँ proportionality हटाता हूं तो constant आएगा g g into phi okay यह मुझे Hooke's law मिलेगा here g is known as modulus of rigidity modulus of rigidity so this is the Hooke's law which gives us a relationship between stresses and strains so last video में मैंने आपको बताया था कि जो strain है strain that is the measure of deformation strain is the measure of deformation और मैंने यह भी बताया था कि strain को हम measure कर सकते है physical observations से ठीक है लेकिन जो stress होता है उसको किसी भी gadget के तिरूँ को directly हम measure नहीं कर सकते है तो strain is measure of deformation okay now क्योंकि मैं stress को directly measure नहीं कर सकता तो क्या कर सकता हूं stress को हम directly measure तो नहीं कर सकते हैं लेकिन using the constitutive equations मैं इसकी value calculate कर सकता हूं so stress can be calculated calculated using using constitutive equation that is our hooks law and compatibility equation okay compatible equation क्या होता है इसको समझते हैं जब हमको कोई particular case केस दिया होता है जिसमें हम लोग को stresses calculate करने होती है तो उस particular case में stresses के अलग-अलग correlations आते हैं ठीक है उन correlation को represent करने वाले यानि कि given problem को mathematically depict करने वाले equation को यानि कि ऐसा equation जो उस problem के साथ relate करता है ठीक है उसके साथ compatible है ऐसे equation को हम बोलते है compatibility equation so compatibility equation is nothing but a equation which depicts the actual situations okay so compatibility equation and constant equation का use करके हम लोग जो stress है उसकी value को निकाल सकते हैं तो मैंने आपको specifically बताया है कि stress cannot be measured stress को हम लोग measure नहीं कर सकते हैं तो कैसे हम लोग इसको study करते हैं basically जब हम लोग lab में जाते हैं जब हम लोग test perform करते हैं different kind of test perform करते हैं in that case stress is referred as a function of strain ठीक है stress is referred as a function of strain क्योंकि हम लोग strain को directly measure कर सकते हैं that's why simple मैं यहाँ पर stress को as a function of strain वहाँ पर develop करता हूं उसको define करता हूं ठीक है और जब मैं stress और strain को आपस में relate करने के लिए stress और strain के बीच में कोई curve plot करता हूं that is known as stress strain diagram stress strain diagram okay now क्योंकि sigma epsilon का function है that's why इस axis में epsilon लेते हैं इस axis में हम लोग sigma लेते हैं ठीक है now इनके भी जो curve plot होगा that will be known as stress strain diagram okay now हमने देखा that sigma is equal to e into epsilon that is stress is equal to young's modulus into strain इस equation को अगर मैं compare करूं y is equal to mx plus c से ठीक है y equal to mx plus c that is equation of a straight line with intersection in the y-axis c is the intersection point ठीक है and m is the gradient or the slope of line ठीक है so this represent equation of a straight line now इस equation के साथ मैं हमारे hook slow का जो equation है जिसमें मैं stress and strain को relate कर रहा हूं उसके साथ compare करता हूं so y किस जगा क्या है आपका sigma है x की जगा यहाँ पर epsilon है और मैंने पहले बताया sigma is function of epsilon और इस particular equation में y is function of x that's why हम लोग यहाँ पर y और x के बीच में एक कर प्लोट कर सकते हैं अब यहाँ से देखता हूं मैं इस equation में जो gradient है m उसकी जगा है e ठीक है याने की young's modulus जो है young's modulus ठीक है that will represent the slope or the gradient of the stress-strain diagram young's modulus will be the slope of the stress-strain diagram तो यह हमको यहाँ से समझ आता है अब इस equation को जब मैं observe करता हूं तो यहाँ देख रहा हूं कि जो c की value है that is 0 तो अगर मैं stress-strain diagram plot करता हूं किसी भी ऐसे material के लिए जो की hook-slot पो completely follow करता है in that case जो intersection point है that is at origin याने की जो line मिलेगी वो origin से pass out होगी यहाँ से pass out होगी और वो एक inclined straight line होगी so this line represent a linear a linear elastic material linear elastic material that is a material which follows the hooks law a material a material which follows hooks law ऐसा material जो hooks law को follow करता है that is known as linear elastic material क्यों क्योंकि जो hooks law का equation है हमारे पास that is a linear equation और जब मैं curve plot करता हूं तो मुझे एक inclined straight line मिलती है ठीक है और इस curve का जो slope होगा that slope will be equal to the young's modulus of elasticity ठीक है so यहाँ पर हम लोगोंने जो hooks law था उसका जो stress strain curve कैसा बनेगा वो plot कर लिया ठीक है अब देखिए जिस particular point तक के यह जो stress है और जो strain है वो directly proportional होंगे क्योंकि ऐसा कभी भी नहीं हो सकता के infinite rate of loading तक के infinite value of load तक के यह हमेशा follow ऐसा नहीं होता है यह जो stress और strain का relationship है from the hooks law वो एक particular load तक ही material कर सकता है ठीक है और जिस particular point तक के जिस particular state तक के यह condition valid होता है that is called limit of proportionality ठीक है यह point suppose इस particular point पे let us say point A तक stress is that proportional to strain त्याने की hooks law follow हो रहा है ठीक है तो इस point को मैं बोलूँगा limit of proportionality ठीक है तो limit of proportionality उस point को कहते है जहां तक कोई material hooks law को follow करता है ठीक है नाओ ऐसा material जिस पॉइंट तक के यह line hooks law को follow करती है उस point को हम limit of proportionality बोलते है ठीक है ठीक है नाओ ऐसा material जिस जो hooks law को follow करता है उसको elastic बोल रहे है और इस curve का जो slope है वो young's modulus के बराबर है ठीक है नाओ हम देखेंगे young's modulus के बारे में ठीक है अब मैं जानता हूँ के जो epsilon है तो अगर मैं इसकी unit की बात करूँ के E की unit क्या होगी young's modulus क्या होगी तो young's modulus की जो unit है that is same as that of the stress याने की इसकी unit होगी newton per meter square or I can write same as that of stress, stress के जैसे ही इसका unit होगा ठीक है तो यह हम लोग को यहां से इसकी unit मिल जाती है next यह बताता क्या है young's modulus अब इसको देखते है ठीक है now मैंने आपको बताया के इस equation को that is hook's law के equation को जब मैं compare करता हूँ line के equation से तो मुझे पता चल गया के जो E है that represents the slope of the stress strain curve stress strain diagram now अगर मैं दो materials लेलूँ ठीक है let us say material A and material B material A का जो young's modulus है that is E1 and material B का जो young's modulus है that is E2 now if I will plot the stress strain curve for the comparison between A and B so क्योंकि अगर E1 बड़ा हो E2 से so in that case जो A के लिए stress strain diagram बनेगा वो थोड़ा steep होगा this is the stress strain diagram for A and उससे थोड़ा सा नीचे मिलेगा आपको कम slope के साथ B क्योंकि E1 बड़ा है that's why जो A के लिए stress strain का मिलेगा उसका slope उसकी धलान जादा होगी this is E1 and this will be E2 okay now इसका क्या मतलब है इसका मतलब देखिए आप अगर मैं किसी particular इस कर पे कोई particular point लेता हूँ ठीक है let us say मैं यहां पर stress की value लेता हूँ कोई sigma 1 यहां से मैं एक horizontal line draw करता हूँ और यहां intersection point मिल रहा है 1 and 2 now 1 को मैं project करता हूँ नीचे तो मुझे यहां मिलता है epsilon 1 यहां मिलता है epsilon 2 epsilon 1 जो है that is the strain in A epsilon 1 is strain in A at sigma 1 stress ठीक है then epsilon 2 is strain in B at sigma 2 sigma 1 stress ठीक है तो अब देखिए कि same stress दोनो material पर लगा याने कि stress के formula से मैं बोल सकता हूँ P by A अगर मैं दोनो members का cross section area that is area of A equal to area of B ले लू तो उस case मैं बोल सकता हूँ मैं कि दोनो members में मैंने same load लगाया क्योंकि sigma A equal to sigma B equal to है आपका sigma 1 है ना so sigma 1 be equal to P by A and A will be equal to A of A and A of B area of A and area of B याने कि दोनो rods पर same load लगाया मैंने दोनो rods का cross section area same है that's why दोनो rods में stress भी same होगा okay I hope यह चीज आपको clear हो गई होगी so same stress लगाया same load लगाया मैंने दोनो rods में लेकिन मैंने देखा कि दोनो rods का जो strain है वो अलग-अलग है rod B जो है उसका strain मिला Epsilon 2 and rod A का strain मिला Epsilon 1 and from stress strain का I can see Epsilon 2 is greater than Epsilon 1 इसका मतलब यह है कि जिस material का Young's modulus ज्यादा होता है उसमें ज्यादा load लगाने पे कम strain मिलता है ज्यादा load लगाने पे कम strain मिलता है याने कि वो material उतना ज्यादा rigid होता है ठीक है याने कि increasing value of E1 जो material है ज्यादा है इसका मतलब है कि वो material जो है वो उतना ही ज्यादा rigid है वो उतने मुश्किल से deform होता है और यह जो tendency है that is known as stiffness किसी material को deform करने में जितनी मुश्किल होती है उससे हम उतना ज्यादा stiff कहते हैं तो यहाँ से समाज आता है that young modulus is measure of stiffness young's modulus modulus is measure of stiffness young's modulus बताता है के material कितना stiff है जितना ज्यादा young's modulus होगा उतना ही ज्यादा वो material stiff होगा यानि कि उसको deform करने के लिए हमको उतना ही ज्यादा force apply करना पड़ेगा और यह चीज इस डायग्राम से clear होती है क्योंकि B का young's modulus कम था as compared to A तो देख सकते है same load लगाने पे B ज्यादा deform हुआ और A कम deform हुआ ठीक है यानि कि A को अगर मुझे B के बराबर deform करना है in that case मुझे load ज्यादा लगाना पड़ेगा तब कहीं जाकरके A का deformation B के deformation की equal मिलेगा तो यहां से समझ के गए हम लोग कि A ज्यादा stiff है और B कम stiff है So young's modulus is the measure of stiffness Now young's modulus को properly define करते हैं हम लोग तो जब मैं लिखता हूं sigma is equal to E into epsilon I know sigma होता है P by A equal to E into epsilon होता है change in length upon original length Okay So from here I can write E equal to P into L by A into del L Okay Now if del L becomes equal to L अगर del L L के equal हो जाए तो यह जोनों terms cancel जाएंगे and E will become P by A that is equal to sigma अब del L equal to L का क्या मतलब है del L equal to L का मतलब यह है कि जित्ती body की length थी force लगाने के बाद उतना ही हमको change in length मिला तो let us say body की length 10 meters है और change in length हो जाए force लगाने के बाद 10 meters तो finally तो finally जो हम लोग को length हो लेगी that will be 20 plus 10 that is 20 meters आने की length double हो जाएगी तो Young's modulus stress की वो value है जो अगर हम किसी भी member पे apply कर दें तो उस case में उसका जो length है वो double हो जाती है okay so Young's modulus Young's modulus Young's modulus is the value the value of stress which can double which can double the length which can double the length of the member okay so this is about the Young's modulus अब हम देखते हैं elastic materials and plastic materials जैसे कि ने बताया ऐसा material जो हुसलो को follow करता है उसे हम linear elastic material बोलते हैं तो यहाँ पर elastic material क्या होता है इसको समझना बहुत जरूरी है ठीक है elastic materials ऐसे material को बोलते है जिसमें elasticity होती है elasticity को हम और detail में देखेंगे जब हम लोग mechanical properties पर जाएंगे okay so elastic material basically ऐसे material होते हैं जो load हटाने पर अपना shape regain कर लेते हैं del L ठीक है अब जब मैंने load हटा दिया that is मैंने peak equal to कर दिया 0 यहांने load is removed load is removed तो उस case में जो deformation था वो gap हो गया यहने कि vanish हो गया खतम हो गया material पहले ही जैसे ही अपने shape में आ गया यहने कि जब peak equal to 0 हुआ तो del L चेले कि change in length भी क्या हो गया 0 हो गया वापस उसका जो shape था वो same हो गया और वो वापस अपनी initial shape में आ गया तो ऐसे material जो load हटाने पर अपने shape में वापस चले जाते हैं और अपना shape completely regain कर लेते हैं ठीक है completely regain यह important है completely regain its original shape and size ठीक है ऐसा material को हम लोग बोलते हैं elastic material और यह जो deformation हुआ है जिसको हम लोग हटा सकते हैं आफ load हटा कर उसको हटाया जा सकता है ऐसे deformation को बोलते है elastic deformation यहन्न कि ऐसा deformation जो load हटाने के बाद गायब हो जाता है खतम हो जाता है ऐसे deformation को बोलते है elastic deformation ठीक है याने कि P लगाया जब मैं तो P के corresponding मुझे del L deformation मिला then जब मैं P equal to zero करताने की load जब मैं remove करता हूँ तो del L भी क्या मिल जाता है मुझे zero मिल जाता है तो ये है आपका elastic deformation next हम देखते हैं plastic materials plastic material ऐसे material होते हैं जो अपने size में होने वाले changes को regen नहीं कर सकते हैं क्यों इसका कारण ये है कि plastic material में ये माना जाता है कि वो अपने अंदर होने वाले अपने shape and size में होने वाले change को ज़्यादा resist नहीं करते हैं और क्योंकि वो resist नहीं कर रहे हैं याने कि हमारे द्वारा लगाए गयए force के अगेस्ट वो कोई प्रोड्स प्रोड्यूस नहीं कर रहे है तो क्योंकि वो उसके अगेस्ट कोई प्लास्टिक मटेरियल इसमें अगर मैंने लोड लगाया ठीक है तो मुझे डिफॉर्मेशन मिला डेल एल ओके डेल एल मुझे डिफॉर्मेशन मिला लेकिन जब मैं लोड हटा दियाने की पीकॉल टू मैं यह इसको फोर्स को में हटा राच मिलाज ऊसको फोर्स कोई जाता है तो अब हम ने लिया कि स्ट्रैस स्ट्रेंड डियाग्राम क्या होता है हमने देख लिया यह प्लास्टिक क्या होता है तो कुछ fundamental types of materials के लिए हम लोग stress strain curve देखते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं linear elastic material की याने कि ऐसे materials जो hooks log को follow करते हैं तो हम जानते हैं original से गुजनने वाल लिए कि straight line हमको मिलती है so this is the stress strain diagram for a linear elastic material okay now second मैं देखता हूं rigid material अब rigid material की मैं जब बात करता हूं तो मैं जानता हूं rigid material उनको कहा जाता है जिनमें कोई deformation नहीं होता है irrespective of the direction and the magnitude of load आप किसी भी direction में कितना भी load लगा लो उसमें कोई deformation नहीं होगा ऐसे material को हम बोलेंगे rigid materials तो अगर मैं हुसला लिखता हूं that is stress is equal to E into epsilon so E will be equal to sigma by epsilon as मैं कितना भी force लगा लो कितना भी load लगा लो इसमें कोई deformation नहीं होने वाला है that's why for a rigid material irrespective of the load the stress the strain will be 0 कोई deformation नहीं होगा so I can write E equal to sigma by 0 that is equal to infinite याने कि किसी rigid material के लिए जो young's modulus होता है उसकी value infinite होती है okay so इसके लिए जब मैं इस stress strain diagram plot करता हूं तो कैसे plot करूंगा क्योंकि किसी भी stress की value पर किसी भी load पर कोई भी strain नहीं हो रहा है that's why यह जो sigma का axis है यह वाला इस axis पर हर जगा मैं जानता हूं हर एक point पर epsilon equal to or 0 तो यह जो axis है sigma axis this represent rigid या बोलते है इसको ideal rigid ideal rigid material ठीक है जिसमें कोई भी strain नहीं होता चाहे कितना भी मैं load लगा दो आइडियल प्लास्टिक क्याने की जैसे कि अभी मैंने खुछ दिर पहले बताया आपको प्लास्टिक deformation या प्लास्टिक material की जब बात करते हैं तो यह माना जाता है कि प्लास्टिक materials जो होते हैं वो resistance force offer नहीं करते हैं या अगर करते भी हैं तो applied force के correspondingly वो कम resistance offer करते हैं that's why वो अपने initial shape को regain नहीं कर पाते cause there is no restoring force ठीक है so that's why जब मैं आडियल प्लास्टिक की बात करूंगा तो आडियल प्लास्टिक में यह कहा जाएगा कि वो बिल्कुल भी resisting force offers नहीं करता है यानि कि मैं कितना भी लोड लगा हूँ चाहे एकदम small load लगा हूँ उस पे चाहे एकदम large load लगा हूँ उस पे वो material अगर ideal plastic है तो in that case वो कोई भी resisting force offer नहीं करेगा लेटा से यह आपका ideal plastic material आपी means ideal plastic इस पे मैं अगर force लगा रहा हूँ पी and मैं कहीं पार section काटता हूँ और resisting force देखता हूँ F so F will be 0 there will be no resisting force right so cause F is 0 ठीक है so stress लिखता हूँ F by A that is resisting force upon area so this will be 0 by A so stress will be 0 तो ऐसा कौन सा axis है जिसमे stress throughout 0 है तो यह axis that is epsilon वाला जो axis है यह axis represent करता है sigma 0 तो यह जो curve बनेगा that is along the epsilon axis this curve और दिस line will represent ideal plastic ideal plastic material okay now we will see elasto plastic material fourth type है अब न एलास्टो plastic material याने कि ऐसे material जो कुछ particular range तक के elastic behavior देते हैं then after a certain range वो प्लास्टिक बहेवियर देने लग जाते हैं तो इस तरीके का मैं देख रहा हूं यहां तक इसने hooks law follow किया elastic behavior दे रहा है then यह दे रहा है plastic deformation खीक है तो इसके कई possibility है यह इस तरीके का जा सकता है this is also a plastic deformation अगर मैं कहा रहा हूं इस point को elastic limit इस point को मैं कहूंगा elastic limit तो इसके बाद जो भी हमको कवर मिलेगा वो plastic deformation को show करेगा what does it mean by elastic limit? elastic limit उस point को कहते हैं जिस point तक अगर मटेले को load कर दिया जाए तो वो अपने elastic that is elastic behavior show करता है यानि कि इस point पे अगर मैं इस point तक इसको load करूं elastic limit तक इसको load करूं then load मैं remove कर दूं तो वो अपना shape और size completely gain कर सकता है लेकिन अगर मैं इस point से जादा stress लगा दू जादा load लगा दू उसमें तो वो वापस अपने previous shape में नहीं आ पाएगा उसका elastic behavior कम या फिर खत्म होने लग जाएगा तो ऐसे point को बोलते हैं elastic limit that is elastic limit a point up to which up to which मतलब यहां से लेकर के यहां तक so elastic limit is a point up to which a material shows elastic behavior ठीक है उसके बाद elastic behavior होगा मतलब इधर का जो zone होगा यह plastic deformation होगा ठीक है plastic deformation होगा ठीक है plastic deformation होगा ठीक है so this is a typical elasto-plastic material and this is the stress stand background ठीक है now यह भी हो सकता है कि यह curve flat हो मतलब plastic behavior का curve ऐसा ना बन करके ऐसा बने जाने की horizontal बने और horizontal हम जानते है ideal plastic material के हम लोग show करते हैं ठीक है तो यह behavior है that is known as elasto-plastic और elasto-ideal plastic behavior ठीक है so अब देखते हैं rigid plastic और perfectly plastic material ठीक है देखिए हम जानते है rigid material याने की मैं उसका कितना भी load बढ़ा दूँ उसके उपर उसमें कोई भी deformation नहीं होता है तो अगर मैं एक particular material की बात करूँ जिसमें मैं stress बढ़ाते जा रहा हूं बढ़ाते जा रहा हूं लेकिन कोई deformation नहीं हो रहा है लेकिन at a certain point at a certain point अचानक से ये ideal deform हो जाता है ideally deform हो जाता है एक particular point के आने के बाद ये कोई भी resistance offer नहीं करता है और एकदम से deform हो जाता है एक ये horizontal curve follow करता है ठीक है तो यहां तक अगर मैं नाम दूँ a b c तो a से b तक इसने कैसा behave किया rigid material की तरह behave किया ठीक है लेकिन b से c तक इसने कैसा behave किया ideal plastic की तरह किया ठीक है ideal plastic की तरह इसने behave किया तो ऐसा material को हम कहते है perfectly plastic material याने कि ऐसा material जो ideal plastic behavior देने से पहले कुछ certain stress required होता है ऐसा material जिसमें ideal plastic behavior के पहले certain value of stress required होती है ऐसे material को हम बोलते है rigid plastic और perfectly plastic material ठीक है इस value को कई बार जिस particular stress के बाद ये material ideal plastic बन जाता है उसको कई बार कई books में yield stress भी कहा जाता है now ideal plastic की जब मैंने बात की थी याने कि ऐसा material जो की आपकी द्वारा लगाया गया force को बिलकुल भी resist नहीं करता है याने कि f equal to zero होता है और वो completely deform होते जाता है ऐसे materials को generally हम fluids भी कहते है fluid mechanics में मैंने आपको बताया है ठीक है fluid mechanics जब हम लोग पढ़ते हैं तो हमने देखा है कि fluid कोई भी resistance offer नहीं करते हैं अगर fluid static condition में है तो उस case में अगर हम लोग उसमें very small force भी लगाते हैं तो उस force को resist नहीं करता है और continuously deform होने लग जाता है so adult plastic का एक example बोच सकते हम लोग fluid okay so these are the various type of stress system diagram for typical materials so यहाँ पर हमारा आज का video lecture खतम होता है आज हमने hooks law के बारे में पढ़ा hooks law के different points देखे हमने young's modulus के बारे में पढ़ा then different type of materials के लिए that is elastic materials and plastic materials के लिए हमने stress and curves भी देखे next video में हम देखेंगे different type of material that is ductile material, brittle material and then हम हाँ discuss करेंगे mechanical properties के बारे में जो की किसी भी exam के point of view से किसी भी exam के point of view से बहुत ज़्यादा importance रखता है ठीक है हम उसको काफी microscopic level पर discuss करेंगे ठीक है और उस पर आए वे कुछ objective questions भी solve करने की कोशिश करेंगे ठीक है तो I hope आपको आज का जो वीडियो है वो अच्छे से समझा होगा आज का lecture से secure हुआ होगा लेकिन अगर आपको कोई भी doubt है आज के topic से तो आप नीचे comment section में अपने doubts डाल सकते हैं हम meantime में आपके doubts को resolve करने की कोशिश करेंगे अगर आप हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलिए और नीचे बने bell icon को ज़रूर दबाईए ताकि हमारे latest notifications आपको time to time मिलते रहें मेरे और मेरे gate academy plus team की तरफ से आप सभी को thank you